इसमें आज थोड़ सा थियोरी ही बताऊंगे क्योंकि आपको पता है अब रेश्यो का जो सींबल रहता है यह रहता है दो नौट्स लिखते हैं, दो बिंदियां रहती हैं, a ratio b और इसको हम कैसी लिख सकते हैं, इसकी representation कैसे होती है, a by b ठीक है यह हम इसको क्या बोलते है ratio बोलते है और इसको यह बोलते है और अगर maths में देखा जाए तो यह क्या होती है एक तरह की friction ही होती है जो ये है इसको ratio में क्या बोलते हैं? Antecedent तो पूछ लेता है हमें इन बातों को हमें ध्यान में रखना होता है तो इसका नाम क्या है? Antecedent ठीक है और जो यह होता है इसको क्या बोलते है? बैटक कॉन सीक्वेंट तो हम थेयरी थोड़ी थोड़ी यार रखते हैं इन चेप्टर्स में Antecedent and Consequent ठीक है, very first ratio topic मैंने शिरू किया है Ratio क्या होता है, जो ऐसे से लिखा होता है इसको पढ़ते हैं A ratio B इसको भी हम पढ़ते हैं A ratio B तो इसके उपर वाले को बोलते हैं Antecedent और जो यह है, denominator में हैं इसको बोलते हैं Consequent इसका मतलब क्या, इसका मैं क्यों करवा रही हैं? पैटा, वो directly पूछ लेता है कई वाल कि अगर इस question में हमें दे रखा है 3 ratio 5 है, तो इसका Consequent क्या है? तो आपको नाम सुना और हो ना हो तो पता चल जाता है Consequent क्या होता है जो पीछे दिया हो, अगर इसको मैं ऐसे लिख दूँ तो यह Consequent है, यह Consequent और यह Antecedent हमारे questions में भी, book में भी दे रखा है हम ratio की properties कर रही है ratio क्या है? ratio को हम always किसमी represent करते हैं? इसके lowest form में lowest form क्या होती है? अगर बेटा, मेरे पास यह है यह ratio दे रखी है तो ratio, यह सही ratio नहीं है इसको मेरे को क्या करना होगा? किसी table पे जा रहे हैं, तो उसको कट करके लिखना होगा वो होती है lowest form यह किस पे जा रहे है बेटा? यह कितना आएगा? आगे तो नहीं कहीं जा रहे तो यह है मेरी exact ratio इसलिए ratio की property क्या है? यह always किस में express करते हैं? lowest form में lowest form से क्या समझे? यह अगर कोई table पे काटती जा रहे है तो हो जाएगी इसलिए जब भी हमको इसका question solve करते हैं ratio का आपको याद हो पहले हम लेते थे let the common ratio be x कोई भी पहले यही याद करवाते थे हमें जब भी 7, 6 में ratio आ जाती है let the common ratio be x वो क्यों लेते थे? पेड़ा यह देखो हमें given में तो ratio यह दे दी तेकिन exactly जा कहा रही है इसकी 16 और 18 पे जा रही है इसका common factor क्या हुआ? 2 अगर मैं इसको 2 से multiply करती हूँ तो यह आ जाएगा अगर मैं इसको 3 से multiply करती हूँ तो क्या आएगा? लेकिन यह ratio exact ratio नहीं है हमें जो answer दिया होता है वो कैसे दिया होता है? lowest form में तो इसकी lowest form क्या आएगी बेटा? क्या आएगी इसकी? 3 के टेबल पे जा रहा है ना तो मतलब कि हमें 8 ratio 9 नहीं मिलगा चाहिए आपे multiple of 4 हो चाहिए multiple of 5 हो चाहिए multiple of 6 हो तो ratio हमेशन किस में express होती है? lowest form में तो हमें नहीं पता वो पहले किस से multiply होकर आया हूँ है 2 से multiply होकर आया है 3 से multiply होकर आया है 4 से multiply होकर आया 5 से अगर आपमें 2 से multiply किया था इसको 16 ratio 18 का भी यह ratio बनता था 3 वाले का भी यही बनता है 4 वाले का भी यही बनता है तो इसलिए हमें वो let the common ratio be x वो x को find out करते होते हैं हम sub equations में ratio की यह कहानी रहती है यह x की property का according समझ में आया कि वो क्यों रहता है let the common ratio be x वो हम इस common factor को find out करते हैं यह 2 है 3 है 4 है 5 है या क्या है समझ में आया तो यह हमारी first property थी जो हम कहते हैं यह always express करते हैं इसको lowest form में तो आप समझते हो अगर हमें question दे दिया कि किसी ratio का consequent क्या है consequent हमें दे दिया कि क्या है 15 है और find करवा रहा है find the antecedent of this ratio तो इसका antecedent क्या आएगा ये बताओ मेरे को बेटा consequent पहले मेंने बताया consequent क्या होता है ये वाला होता है अगर कोई नई ratio भनाई उसका consequent कितना दे दिया मेरे को 15 दे दिया ठीक है तो 15 कैसे आया बेटा यहां से multiply किसे किया 3 से किया तो अगर एक तरफ multiply तो दोनों तरफ ही होना है तो इसको भी फिर में किस से multiply करूंगी 3 से तो जो इस ratio का मेरा antecedent आएगा वो क्या आएगा 9 आएगा समझें बेटा इसमें दोनों बाते clear है lowest form में होता है और इसको ऐसे हम cut करेंगे रेश्यो तो वही 3 रेश्यो 5 भी रहनी है समझें में यह मेरे first property हाँ जी next आती है हमारा इसकी property में ratio रेश्यो में बेटा यह always हम किस में लेते हैं ratio same units होने चाहिए हमारे question आता है कि परमोद की income है 3 घंटे की इतनी है अनंद की करते हैं तो 2 घंटे की इतनी है और उनकी कहा दिया ratio find out कर दो अगर हम 3 घंटे की income और 2 आर्स की income को सीधा ratio कर देंगे आपको की ratio का मतलब तो upon में लिखना है लिख दो जी बेटा नहीं उनकी units क्या होने चाहिए same होने चाहिए अगर उसके 3 घंटे का काम है पर मोद की तो अनंद के भी 3 घंटे का हो या दोनों का एक एक घंटे का लेलो फरकुछ नहीं पाड़ेगा लेकिन units क्या होने चाहिए same होने चाहिए यह हमें ratio कहता है तो ratio की दो properties है बहुत जो आपको ध्यान में रखनी है always expressed in its lowest form और क्या है उनकी units क्या रहने चाहिए always same होने चाहिए अगर आप एक चीज क्या ले रहे हो kilogram में ले रहे हो एक gram में तो उसमें कोई भी हम comparison नहीं कर सकती है तो इसकी दो properties है जो आपको ध्यान में रखती है ठीक है मैटा अब हम करेंगे हमारा discuss types of ratio types of ratio ratio के types very first है हमारे पास duplicate ratio duplicate ratio duplicate ratio जे क्या समझे अगर हमारे पास कोई भी ratio दे रखी है ये वाली इसका कहे कि duplicate ratio find out कर दो इसकी duplicate ratio क्या होगी इसका square करना पड़ता है अगर मेरे को example अगर हमें 2 ratio 3 दे रखा था और हमें क्या दे कि इसका duplicate ratio find out करो duplicate ratio of this ratio is क्या होगा पैटा 4 ratio 9 ये आपको ध्यान में है याद रखने है d से क्या ओरता है double मतलब 2 जैसे भी कर लो तो आपको इसका क्या करना है scaring करनी है duplicate ratio आपके पास आ जाएगी ऐसे ही नाम ही हमें आदा बोल रहा है कि अगर duplicate ratio कहें find out करने को general form में giver ratio ये है इसके duplicate ratio करनी है तो बेटा क्या हो जाएगा क्यों नाम ही बता रहा है एक बाद सुननी और याद रह जाएगा अगर मेरे ये ही ratio होती और इसकी मेरे को triplicate ratio find out करनी होती तो बेटा क्या होता इसमें 8 ratio 27 clear है और इससे ही related अगर मैं sub duplicate की बात करूए तो duplicate था इसके आगे एक word और लग गया sub, sub duplicate ratio बाकी ये duplicate है sub duplicate ratio में हम क्या करते हैं जो giver ratio है A ratio B यहाँ पी इसका क्या आजाता है बेटा root लग जाता है under root लग जाता है तो उसमें क्या हो गया वो sub duplicate ratio ये इसका है जो इसको नाम जैसे दे दिया वो आपको याद में रखना है ठीक है तो इसको और कैसे रिप्रेजेंट करते है बेटा root को मैं ऐसे भी तो कर सकती हूँ ना यहाँ पे क्या है 1 by 2 है in case of sub duplicate ठीक है root भी बहुत सकते हो और यह वाली form भी लिख सकते हो बात क्लियर है sub triplicate लिखने की जरूरत ही नहीं है sub triplicate में क्या हो जाएगा उसका cube root हो जाएगा cube root लिखने के लिए बेटा क्या करना पड़ता है यहाँ में 3 लिखना पड़ता है 2 के लिए तो understood होता है कि हम लिखते नहीं है वहाँ पे अगर cube root लिखना हो तो वहाँ पे 3 आ जाता है तो यह मेरा क्या हो गया sub triplicate ratio के लिए यहाँ पे मेरा यह रहेगा और इसको कैसे express करेंगे बेटा a की पावर में 1 by 3 ratio b की पावर में 1 by 3 ठीक है हाँ जी इससे आगी आती है हमारा inverse inverse ratio इन्वर्स में क्या रहता है अगर a ratio b है इसका inverse क्या हो जागा b ratio बहुत छोड़ छोड़ी बाते हैं और इसका question एक combined होकर आ जाता है इसलिए properties हम याद रखते है compounded ratio compounded ratio में इस सारी properties कई बार use करवा लेता है तो inverse ratio भी आपको clear है बेटा लिखने की जरूरत नहीं है a ratio b है तो इसकी inverse ratio क्या हो जागा b ratio है अगर ऐसी form में है तो इसका inverse ratio क्या हो जागा 3 by 2 ठीक है हाँ जी next हमारी आती है बेटा इसमें continue and compounded ratio compounded ratio compounded से क्या समझते है बेटा वो combined कर देगा compounded ratio हमारी exercise में जो ICA वली book है जो notes है उसमें first exercise पहले 10 सम है ना जो इनी के उपर बेज्ट है तो आपको यह घर जाकर करने है मैं एक बार इसको revise कर वाओं ठीक है compounded ratio से आप और क्या समझ सकते हो कि multiply करवाएगा ठीक है multiply करवाएगा multiply किसकी करवाएगा बेटा जो उपर वाले है उपर वालों की और जो upon में है वो रहे लेगा हाँ नीचे वालों की नीचे वाले से करवाएगा antecedence की antecedent से करवाएगा जो consequence है consequence से करवाएगा अगर मेरे पास A ratio B है C ratio D है E ratio F है इसकी कहे कि compounded ratio क्या होगी अगर compounded ratio इसकी क्या होगी तो बेटा चाहे इसको ऐसी form में कर दो और हमें कुछ करना ही नहीं ठीक है multiply करना है ratio को और इसमें से question क्या बूछ लेखता है बेटा जो first ratio है कि compounded ratio find out कर दो duplicate ratio of this one, triplicate ratio of this one, inverse ratio of this one, कहेगा compounded ratio find out कर दो duplicate ratio of A ratio B, triplicate ratio of C ratio D and inverse ratio of this one, तो हम क्या करेंगे बेटा आपको rules याद है properties याद है उसको find out करोगे फिर multiply कर दोगे, अगर कुछ भी नहीं दे रखा तो directly हो गया लेकिन इसका duplicate कह रहा है तो ये हो जाएगा, इसका triplicate कह रहा है तो ये हो जाएगा, इसका inverse कह रहा है तो यी हो जाएगा, कुछ भी कहा दे तो हम कर सकते हैं, यापके पहले 10 साम्या जो exercise A की है, इने की उपर based है, ठीक है आगे आता है continue ratio, continue ratio में से सम्भील जाता है हमें कि continue ratio क्या होती है continuous ratio, continue नाम से समझें मैंटा continuity होएगी जैसे मैंने अब लिखा था A ratio B, next मैंने क्या ले लिए था? C ratio D continue में क्या रहेगा? A ratio B है B ratio C, ठीकर है? यह हमारी continuity रहती है, ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो इसमें continue में A ratio B ratio C के लिए काम करेंगे वो पेटा हमें given में देता है मालो given दे दिया कि A ratio B है हमारे पास 2 ratio 3 और अगला दे दिया B ratio C दे दिया हमारे पास 4 ratio 5 कुछ भी ले लो यह तो मैंने वैसी ले ले कि कट्ट नी रही यह दे दिया तो हमारे पास क्या रहेगा अब कहेगा कि A ratio B ratio C find out कर दो जब B वही है तो B की quantity क्या होने चाहिए सेम होने चाहिए यहाँ पे तो क्या पड़ा है 3 पड़ा है और यहाँ पे 4 पड़ा इसको shortcut आता हम एक्सरसाइज में बताऊंगे एक बड़ यह समझाने के लिए है continue ratio तो इसमें हम क्या करेंगे से बनाना है तो इसको 4 से multiply कर दे दोनों को और इसको किस के साथ multiply करना होगा 3 से या इसको ऐसे लिख लो अगर यह आपको मुश्की लग रहा 2 ratio 3 है यह 4 ratio 5 है जो BB वाला पार्ट है multiply कर सकते हो इसका shortcut आता है वो हम अपने exercise में solve करने के लिए करते हैं देखो A ratio B ratio C लिख देते हैं A ratio B हमें कितना given थिया 2 ratio 3 B ratio C कितना given था 4 ratio 5 तो हमने इसका shortcut बना रहा है कि यहाँ पे 3 है तो यहाँ पे 3 लिख दो यहाँ पे 4 है तो यहाँ पे भी 4 लिख दो तो इसका multiply करेंगे 8 ratio 12 ratio 15 आंसर तो वही आएगा तो हम time save कर लेते हैं बाकि कैसे भी आप solve करो तो ए continue ratio का ऐसे equation पूछ लेते हैं A ratio B देदेगा B ratio C continuity में रहेगा A ratio C देदेगा तो यह rule नहीं apply करेंगे फिर उसका पहले inverse करना होगा ऐसे equation हमारा temperature वाला है उसको भी solve करेंगे लेकिन अराम से चलते हैं जो बाते हमाई discuss हो रहे हैं इसको याद रखना है गर जाकर 10 questions करोगे उनको revise हो जाएगे यह वाले फिर आगे कुछ नाया करेंगे थोड़ इसे भर जाती है और कुछ नहीं पहले इनको अच्छे से याद रखना है ठीक है और बैटा आज के लिए फिर इतना ही